Rajasthan अभी भीषण सर्दी का सामना कर रहा है। हम और आप बड़े आराम से अपने अपने घरों में आराम कर रहे हैं, लेकिन जिनके पास घर नहीं है उनके लिए ठंड मुसीबत बनकर टूटी है। बेघरों और मुसाफिरों के लिए सरकार ने रैन बसेरों का प्रबंध किया है। हमारी टीम पहुंची है sriganganagar, जहां रैन बसेरों में लोगों को क्या सुविधाएं दी गई हैं, इस बात का जायजा लिया है हमारे संवाददाता ने। कड़क ठंड से सामना करने के लिए सरकार ने लोगों के लिए क्या क्या इंतजाम किए हैं, ये जानने के लिए देखिए हमारी ये खास रिपोर्ट।
प्रदेश में सर्दी का असर पूरे जोरों पर है। सरहदी जिले sriganganagar में भी कड़ाके की ठंड पड़ रही है। तापमान की बात करें तो दिन का तापमान 10 से 15 डिग्री और रात का तापमान 3 से 5 डिग्री रह रहा है। सरहदी जिला sriganganagar वो जिला है जहां प्रदेश के बाकी हिस्सों की तुलना में सर्दी कुछ ज्यादा ही रहती है। ऐसे में जो लोग साधन संपन्न हैं, जिनके पास तमाम सुख सुविधाएं हैं, वो लोग इस सर्दी का लुत्फ उठा रहे हैं। लेकिन समस्या उन लोगों के लिए होती है जिनके पास ना तो कोई आशियाना है, ना ओढ़ने के लिए कंबल, या दूर शहर से कोई मुसाफिर आकर फंस जाता है, तो ऐसे में उन लोगों के सामने रात बिताने को लेकर समस्या हो जाती है। ऐसे में वो लोग पहुंचते हैं रैन बसेरों पर जो प्रशासन द्वारा चलाए जाते हैं। आज हम एक ऐसे ही रैन बसेरे के अंदर जाएंगे और सुविधाओं का जायजा लेंगे। ये एक रैन बसेरा है, मैं कैमरामैन से कहूंगा कि जरा तस्वीरें दिखाएं। प्रशासन द्वारा चलाया गया है, नगर पालिका द्वारा चलाया गया है। खास बात यह है कि इस रैन बसेरे के एक तरफ आ, सरकारी अस्पताल है जहां पर मरीज भर्ती रहते हैं और वहां के जो परिजन हैं मरीजों के, वो भी यहां आकर आश्रय ले सकते हैं रात्रि के समय। और एक तरफ बस स्टैंड है, यदि कोई रात्रि के अंदर बस के अंदर फंस जाता है, दूर शहर जाने के लिए बसें नहीं मिल पाती हैं, तो वो लोग भी यहाँ पर आकर अपना जो रात है वो बिता सकते हैं। अब हम इस रैन बसेरे के अंदर जाएंगे और यहाँ जो सुविधाएं मिलती हैं उसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। यहाँ पर जो रैन बसेरे के अंदर एक व्यक्ति हैं, आपसे जानना चाहूंगा, क्या नाम है आपका?
कन्हैया लाल जी।
तो ये रैन बसेरा है, तो क्या-क्या सुविधाएं हैं यहाँ पे?
इसमें सुविधा इस खाने की, नहाने की, धोने की, सोने की सब सुविधा जी बहुत अच्छी तरह है जी।
तो महिला और पुरुषों के लिए कुछ अलग-अलग है या?
हाँ अलग है जी, महिला के लिए अलग है, पुरुषों के लिए अलग है जी बिल्कुल।
हाँ ठीक है, तो जो लोग यहाँ पर रुकते हैं तो उनको रुकवाने के लिए आप लोग क्या कोई एंट्री वगैरह भी करते हो कुछ?
बस आधार कार्ड की एंट्री होती है, सेन लेते हैं जी, नंबर लेते हैं मोबाइल के और सुला देते हैं बढ़िया बिस्तर लगा के।
हाँ। हाँ। खाने की क्या व्यवस्था रहती है?
खाने के आठ रुपए में खाना बढ़िया मिलता है जी, खा के सो जाते हैं बढ़िया एकदम।
हाँ। और नहाने वगैरह के लिए पानी गर्म मिल जाता?
नहाने के लिए गर्म पानी जी, लेटरिन बाथरूम स्वस्थ बयान एकदम बढ़िया स्वस्थ करते हैं जी।
हाँ। और ये अंगीठी जला रखी है आपने यहाँ पे?
तो इसी, इसी के लिए जी आते हैं ना, जो सीख जाते हैं, कोई भी सीख सकता है इसको।
हाँ हाँ। हाँ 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 हाँ।
मैं इसलिए डालता हूँ जी, डेली का काम है मेरा जी।
तो कितने क यहाँ पे लोग रुकते हैं आके?
जी अब तो नहीं है, बट पढ़ाई के लिए आते हैं ना, तीस तीस चालीस चालीस लड़के आ जाते हैं जी।
हाँ। हाँ हाँ।
कोई अभी भी आने वाले ग्यारह वाली गाड़ी में आ जाते हैं, कोई तीन वाले में आते हैं, कोई पांच वाले में आते हैं, रुक के ही जाते हैं मेरे पास जी।
हाँ। कितने लोगों के यहाँ पे बिस्तर वगैरह पड़े रहते हैं?
बिस्तर तो साठ सत्तर आदमियों का है जी, बहुत जने कई बार तो साठ सत्तर हो जाते हैं कई बार तो सर्दी के अंदर।
हाँ। हाँ हाँ हाँ।
और कई बार एक दो आया डेली तो एक दो पक्के होते हैं सर।
एक दो पक्के होते रहते हैं।
हाँ बिल्कुल जी, और कोई कमी नहीं है।
हाँ हाँ,
खुद मैं पैसे लगा के चाय पिलाता हूँ सुबह उसको जी।
सुबह चाय पिला देते हैं।
हाँ बिल्कुल जी।
तो यहाँ पर एक, जैसा कि इन्होंने बताया कि एक व्यक्ति यहाँ पर रुका भी हुआ है, हम उससे भी बात करेंगे। आ, खास बात यह है कि इस रैन बसेरे के अंदर जो इंदिरा रसोई है वो भी संचालित होती है, तो ऐसे में खाना भी इन लोगों को जो है वो बढ़िया मिल जाता है। यहाँ एक व्यक्ति रुके हुए हैं, हम इनसे बात करेंगे। पढ़ने वाले छात्र पढ़ाई कर रहे हैं। भाई साहब, क्या नाम है आपका?
महेश डामोर।
कहाँ से आए हैं आप?
बांसवाड़ा से।
बांसवाड़ा से आए हैं, काफी दूर से आए हैं यहाँ पर। यहाँ कैसे आए थे?
मैं आज जीबीडी कॉलेज में आया था असाइनमेंट जमा कराने के लिए।
हाँ, तो यहाँ पर रुके हुए हो आप रैन बसेरे के अंदर, तो व्यवस्थाएं कैसी हैं यहाँ?
यहाँ पर व्यवस्था बहुत बढ़िया है, रहने की भी है, गर्म पानी की, नहाने धोने की भी अच्छी व्यवस्था है।
तो खाना वगैरह सही मिल गया था यहाँ पर?
हाँ, खाना वगैरह भी मिल जाता है, इंदिरा रसोई है पास में ही तो मिल जाता है।
हाँ हाँ, तो किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं महसूस हुई?
नहीं, कोई दिक्कत नहीं है, रात को भी गार्ड साहब भी रहते हैं बाहर, इसलिए कोई दिक्कत नहीं है।
दिक्कत नहीं है।
नहीं।
तो आपके साथी और भी रुकते होंगे यहाँ पे?
हाँ, एक दोस्त था वो चला गया, अभी गया थोड़ी देर पहले आठ बजे।
हाँ हाँ, ठीक है। तो यहाँ पर किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं है?
नहीं, कोई दिक्कत नहीं है अभी तो।
ठीक है। तो आ, ये थे रैन बसेरे के अंदर एक छात्र रुके हुए हैं, बांसवाड़ा से आए हैं। इनका ये कहना है कि यहाँ पर इनको खाने की व्यवस्था अच्छी मिली, नहाने धोने के लिए पानी अच्छा है, गर्म पानी मिल गया इनको। बताया कि इनका एक साथी और है, वो अभी निकला है थोड़ी देर पहले। यहाँ पर मैं कैमरामैन को कहूंगा कि एक तस्वीरें दिखाएं कि हीटर भी लगा हुआ है। जो तमाम सुविधाएं हैं वो दी गई हैं इनको। यहाँ पर रजाई है, जैसा कि हम तस्वीरों में दिखा पा रहे हैं, कंबल भी है, रजाई भी है, गद्दा भी दिया हुआ है, गर्म पानी और खाने की व्यवस्था है वो दी हुई है। और इनका कहना है कि तमाम तरह की सुविधाएं इनको मिलती हैं, गार्ड भी रात्रि को मौजूद रहते हैं, ऐसे में किसी प्रकार की कोई परेशानी नहीं हो रही। कुलदीप गोयल, NDTV, sriganganagar.